Sanjay Singh से खास बातचीत की हमारे सहयोगी ने, आपको सुनवाते हैं कि अब वो क्या बड़े आरोप लगा रहे हैं।
मनीष सिसोदिया गुजरात पहुँच रहे हैं और इससे पहले उन्होंने बड़ा दावा किया है कि भाजपा उन्हें अपनी पार्टी में ज्वाइन करवाना चाहती है और इसके बजाय वो सीबीआई और ईडी के जो मामले हैं उसे खत्म कर देगी। ये बड़ा दावा किया है मनीष सिसोदिया ने। हमारे साथ बातचीत करने के लिए हैं आम आदमी पार्टी के सांसद Sanjay Singh. बड़ा दावा जो किया गया है, क्या कोई कॉल आया, मैसेज आया, व्हाट्सएप आया?
देखिए, भारतीय जनता पार्टी के काले कारनामों का चेहरा सामने आया है।
हम्म।
मनीष सिसोदिया जी के साथ वही प्रयोग करने जा रही थी भारतीय जनता पार्टी, जो प्रयोग उन्होंने महाराष्ट्र में किया, जो प्रयोग उन्होंने बंगाल में किया, जो प्रयोग उन्होंने गोवा में किया, अरुणाचल में किया, उत्तराखंड में किया, कर्नाटक में किया, मध्य प्रदेश में किया, वही प्रयोग वो करना चाह रहे थे।
हम्म।
ईडी और सीबीआई की जाँच दरअसल मनीष सिसोदिया को तोड़ने की कोशिश थी, आम आदमी पार्टी को तोड़ने की कोशिश थी।
हम्म।
इस बात का खुलासा मनीष सिसोदिया जी ने किया है। और जो आप पूछ रहे हैं तरीका, जिन तरीकों से नारायण राणे को तोड़ा, जिन तरीकों से अजीत पवार को तोड़ा, जिन तरीकों से हेमंत विश्व शर्मा को तोड़ा, जिन तरीकों से मुकुल राय को तोड़ा, वही तरीका अपनाने की कोशिश कर रहे थे।
हम्म।
लेकिन मनीष सिसोदिया ने साफ तौर पे कहा है, महाराणा प्रताप का वंशज हूँ, टूटूँगा नहीं, लड़ूँगा।
हम्म। नहीं, लेकिन शुभेंदु अधिकारी हैं या बाकी जो तमाम नेताओं का जिक्र आम आदमी पार्टी कर रही है, वो तो एक पैटर्न हो गया। कोई कॉल आए, मैसेज आए तो सबूत एक तरह से दिया जाता है कि देखिए ये हमारे पास सबूत है कि कॉल आया और हमसे कनेक्ट होने की कोशिश की गई।
देखिए, ऐसा है, ऐसा है कि मुकुल राय, शुभेंदु अधिकारी, मुकुल राय, ये लोग कौन से लोग थे बताइए?
हम्म। हम्म।
नारद स्टिंग ऑपरेशन हुआ, भारतीय जनता पार्टी चिल्ला चिल्ला के सड़कों पर उतरी उनके खिलाफ। शारदा स्कैम हुआ, भारतीय जनता पार्टी सड़कों पर उतरी। कांग्रेस में थे हेमंत विश्व शर्मा, वाटर स्कैम हुआ, भारतीय जनता पार्टी सड़कों पर उतरी। अजीत पवार के स्कैम के खिलाफ भारतीय जनता पार्टी सड़कों पर उतरी। बाद में इन्हीं लोगों पे ईडी सीबीआई डाल के और इनको तोड़ के अपने साथ शामिल कर लिया।
तो मनीष सिसोदिया को तोड़ने की कोशिश है।
वही प्रयोग, हाँ बिल्कुल कोशिश है, उन्होंने तो खुद साफ कह दिया कि उनको तोड़ने की कोशिश की जा रही है और कहा जा रहा है कि ईडी सीबीआई के सारे जाँच खत्म कर देंगे।
हम्म।
हम लोग इन जांचों से डरने वाले लोग नहीं है। ये जो प्रयोग इन्होंने दूसरे राज्यों में किया वो दिल्ली में सफल होने वाला नहीं है। भाजपाइयों को ये कहना चाहता हूं।